नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sixty seventh BPSC PT special series के अंतर्गत। तो sixty seventh BPSC PT series के अंतर्गत ये हमारा लेक्चर थ्री है। लेक्चर वन और लेक्चर टू दोनों ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है हमारे चैनल पर। अगर आप में से किन्हीं ने नहीं देखा है तो आप उसे जाके देख सकते हैं। वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा और उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं दे दूंगा। एग्जाम का डेट आयोग के द्वारा निर्धारित कर दिया गया है बारह दिसंबर, तो आपको जो स्टडी का जो प्लान है वो बारह दिसंबर के अकॉर्डिंग ही होनी चाहिए। तो चलिए हम देखते हैं कि आज के इस सीरीज में हम क्या देखेंगे। तो जो आज का वीडियो होगा उसमें हम कवर करेंगे हैदर अली के बारे में, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में, उसके बाद हम देखेंगे मद्रास की संधि, उसके बाद देखेंगे द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध और फिर मंगलोर की संधि, फिर अगेन हम देखेंगे तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध और श्रीरंगपट्टनम की संधि, उसके बाद चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध और लास्ट में हम देखेंगे करंट अफेयर्स के कुछ प्रश्न। तो ये हमारा सीक्वेंस रहेगा आज का लेक्चर थ्री का। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बिना स्किप करते हुए देखिए और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस वीडियो का फायदा मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम हैदर अली से। देखिए, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हिस्ट्री से इंपॉर्टेंट होगा उसको हम कवर करेंगे ओनली, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। जो प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको आवश्यकता है सिर्फ उसी को कवर करना है। Only study those things which is required for your prelims, ठीक है। ज़्यादा एक्स्ट्रा नॉलेज नहीं यहाँ लेने की आवश्यकता है, आपको प्रीलिम्स क्रैक करना है, समय कम है। So we have to cover the syllabus also. हमारे पास हिस्ट्री के अलावे ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और अन्य सब्जेक्ट भी हैं जिसे कवर करने हैं। तो चूंकि हिस्ट्री और करंट अफेयर्स से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है, उसके बाद साइंस का क्वेश्चन है, तो इसी सीक्वेंस में हमारे वीडियो का जो टॉपिक रहेगा वो कवर किया जाएगा। जो ज़्यादा मार्क फेचिंग एरिया है उसको हम सबसे पहले कवर करेंगे, उसके बाद धीरे धीरे हम पॉलिटी और ज्योग्राफी वाले सब्जेक्ट को भी कवर करेंगे। तो आइए देखते हैं कि हैदर अली के बारे में क्या क्या हमें जानना चाहिए। देखिए, हैदर अली का जन्म की अगर हम बात करें तो सत्रह सौ इक्कीस ईस्वी में बोडीकोट नामक स्थान पर हुआ था। हैदर अपने गुण और योग्यता के कारण सत्रह सौ पचपन ईस्वी में इसने डिंडीगल का फौजदार नियुक्त किया गया। यानी जो है सत्रह सौ पचपन ईस्वी में डिंडीगुल, ठीक है, डिंडीगुल का फौजदार हैदर अली को नियुक्त किया गया था। ड्यू टू इसके गुण और योग्यता के कारण डिंडीगुल के फौजदार के रूप में फ्रांसीसियों के सहयोग से एक आधुनिक शस्त्रागार का स्थापना किया। तो इसमें काफ़ी काबिलियत थी और ये काफ़ी एम्बिशियस बंदा था हैदर अली, और इसने डिंडीगुल के फौजदार के रूप में फ्रांसीसियों से सहयोग लिया और एक आधुनिक शस्त्रागार का निर्माण किया। सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में इसी ने यानी सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में मराठों ने मैसूर पर आक्रमण किया और हैदर के नेतृत्व में मैसूर की सेना मराठों को पराजित कर मैसूर से बाहर खदेड़ दिया। तो सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में क्या होता है कि मराठा लोग जो होते हैं तो आप देखेंगे कि मैसूर के आसपास वाला जो एरिया होता है, यानी मराठा अंग्रेज से इसका दुश्मनी रहता है मैसूर का। सो मराठा लोग मैसूर पर आक्रमण करता है, लेकिन हैदर अली के नेतृत्व में मैसूर की जो सेना होती है वो मराठा को पराजित कर देता है और उसको मैसूर से बाहर खदेड़ देता है। 1760 ईस्वी में चिक्का कृष्णा राज, जो कि मैसूर का शासक होता है, याद रखिएगा चिक्का कृष्णा राज कौन होता है, मैसूर का शासक होता है, उसकी मृत्यु 1760 ईस्वी में हो जाती है और उसके बाद आप देखेंगे कि हैदर अली स्वतंत्र शासक बन जाता है मैसूर का। So you have to remember this point. 1760 ईस्वी में चिक्का कृष्णा राज जो कि मैसूर का शासक होता है, हैदर अली उसके बाद यानी चिक्का कृष्णा राज की मृत्यु के बाद मैसूर का स्वतंत्र शासक बन जाता है। अंग्रेज प्रारंभ से ही हैदर को अपना शत्रु मानते थे। अब शत्रु इसलिए मानते थे क्योंकि हैदर का जो झुकाव था वो फ्रांसीसियों के ज़्यादा करीब था। यही कारण था कि अंग्रेज उसको शुरू से ही अपना शत्रु मानते थे। अब हम बात करेंगे तो ये तो था बेसिक एक इंफॉर्मेशन आपको हैदर अली के बारे में। अब हम चर्चा करते हैं प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। What you need to remember, सबसे पहले आपको क्या याद करना है कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था, तो इसका डेट आपको मालूम करना होना चाहिए। तो इसका डेट था सत्रह सौ सड़सठ से लेकर के सत्रह सौ उनहत्तर तक। तो ये डेट आपको मालूम होना चाहिए। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध का जो डेट है वो सत्रह सौ सड़सठ से लेकर सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी तक था। इस युद्ध का जो मुख्य कारण था वो था मद्रास की अंग्रेजी सरकार तथा मैसूर के बीच कर्नाटक का सीमा विवाद। ठीक है, तो मद्रास का जो अंग्रेजी सरकार था और मैसूर के बीच कर्नाटक का जो सीमा विवाद था वो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध का प्रमुख कारण बना। सर्वप्रथम सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में जोसेफ स्मिथ के नेतृत्व में, ठीक है, जोसेफ स्मिथ के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना ने मैसूर पर आक्रमण किया। प्रारंभ में हैदर अली पराजित हो गया, लेकिन बाद में आप देखेंगे कि इसने अंग्रेजी सेना को पराजित कर देता है और मद्रास तक उसका पीछा करते हुए जाता है और अंततः अंग्रेजों को संधि की याचना करने पर मजबूर कर देता है और इस प्रकार मद्रास की संधि होता है। सो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध से आपको जो जानने वाली बातें हैं पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब होता है, तो सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में होता है। इनिशियली आप देखेंगे कि अच्छा, दूसरी चीज़ की प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में एक तरफ तो हैदर अली था तो दूसरी तरफ जो मद्रास की सेना का नेतृत्व कर रहा था वो था जोसेफ स्मिथ। यानी मद्रास अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था, तो जोसेफ स्मिथ कर रहा था। इनिशियली वह जीतता रहता है, लेकिन बाद में हैदर अली उसको पराजित कर देता है और मद्रास से बाहर खदेड़ना शुरू कर देता है। यानी मद्रास तक मैसूर की जो सीमा में घुसता है तो मैसूर की सीमा से बाहर खदेड़ना शुरू कर देता है और मद्रास तक उसका पीछा करते हुए जाता है।
और अंततः अंग्रेजों को मजबूर कर देता है कि अब वह मद्रास की संधि करे। तो आइए देखते हैं कि क्या है मद्रास की संधि। यह भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो प्रश्न जो है किस तरीके से फॉर्मुलेट होगा, वहां सबसे पहले हम इसकी चर्चा कर लेते हैं कि मद्रास की संधि कब हुई थी। कभी एक तो डायरेक्ट डेट दे देगा, तो डायरेक्ट डेट अगर देता है तो सत्रह सौ उनहत्तर आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन इस तरीके से भी फॉर्मुलेट कर सकता है कि मद्रास की संधि तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध का परिणाम था, जो कि आपका गलत होगा। इस तरह का क्वेश्चन अगर फॉर्मुलेट करता है तो, यानी मद्रास की संधि किस युद्ध का परिणाम था, पहला दे देगा प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, इस तरह का। तो आपको याद रखना है कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद जब उसको विवश कर देता है स्मिथ को, तब मद्रास की संधि करनी पड़ती है और मद्रास की संधि होती है सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में। I hope यहां तक आपको ये सारी बातें क्लियर होगी। अब हम बातें करते हैं कि मद्रास की संधि में आखिर क्या हुआ था। तो मद्रास की संधि में ऐसा कुछ नहीं था। मद्रास की संधि में बस यही चीज़ था कि जो भी एक दूसरे का क्षेत्र जीता हुआ है वो एक दूसरे को वापस कर देगा, यानी एक दूसरे के जीते हुए क्षेत्र एक दूसरे को वापस कर देंगे। पहला पॉइंट तो ये था। दूसरा था कि हैदर अली अंग्रेजी बंदियों को रिहा करेगा और अंग्रेज हैदर अली को युद्ध का हर्जाना देगा। ये पॉइंट था कि जो भी हर्जाना हुआ है हैदर अली को, अंग्रेज उसको हर्जाना के रूप में देगा। हैदर अली अंग्रेजी बंदियों को रिहा कर देगा और एक दूसरे के जीते हुए क्षेत्र एक दूसरे को वापस कर दिए जाएंगे। एक खास बात जो मद्रास की संधि सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में जो हुई थी उसमें ये थी कि आप देखेंगे कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ था, इस युद्ध में अंग्रेजों की जो विजयता थी यानी अजेयता थी उसको समाप्त कर दिया गया। अजेयता कहने का मतलब आपको मालूम होगा कि प्लासी का युद्ध हुआ था। प्लासी के युद्ध के बाद फिर बक्सर का युद्ध होता है, तो दोनों में अंग्रेज विजय होते हैं और उस समय से यह मान लिया जाता है कि अंग्रेज को अब कोई नहीं हरा सकता है। फिर उसके बाद बक्सर के युद्ध के बाद आप देखेंगे कि इलाहाबाद की प्रथम संधि और इलाहाबाद की द्वितीय संधि, जिसको हमने सभी को कवर किया था एक सीक्वेंस वाइज। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि आप वीडियो वन और वीडियो टू को जरूर देखिएगा, क्योंकि आपको जो टॉपिक इसमें कवर किया जा रहा है वो एक सीक्वेंस वाइज कवर किया जा रहा है ताकि आपको सारे चीज दिमाग में रहे। तो इस युद्ध में जो अंग्रेजों की जो अजेयता का सपना था वो खत्म कर देता है, यानी अंग्रेज को हराया जा सकता है, ये प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध ने साबित कर दिया। सो हैदर अली ने इस काम को किया। चलिए अब हम देखेंगे द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। ज़्यादा हम डेप्थ में नहीं घुसेंगे, हमको सिर्फ पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है बस उसी को कवर करना है। तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध को कवर करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि प्रीवियस ईयर्स का जो क्वेश्चन है BPSC के द्वारा, प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चन है उसको हमारे चैनल पर अपलोड किया जा रहा है। घटना चक्र का जो बुक आता है, तो घटना चक्र में जितने भी क्वेश्चंस दिए हुए हैं पिछले अट्ठाईस वर्ष का, उसका वीडियो अभी मैंने BIOLOGY आपको मेडावल हिस्ट्री और फिजिक्स के क्वेश्चंस को अपलोड कर दिया है, तो आप उसे एक बार ज़रूर बनाएं, प्रीवियस ईयर्स को क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करें। तो वीडियो आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन सीरीज करके। चलिए द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करते हैं हम। तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? 1780 से लेकर सत्रह सौ चौरासी। एक चीज़ जो आपको याद करना है वो डेट। तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध मैं आपको इतना बार उसको रिपीट कर दूंगा कि आप अगर वीडियो को कंसंट्रेट करके सुनेंगे तो आपको याद हो जाएगा। सो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी से लेकर सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी तक, और फिर सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में मद्रास की संधि हो जाती है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद। अब हम बात कर रहे हैं द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ अस्सी से लेकर के सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था। इस युद्ध का मुख्य जो कारण था वो था अंग्रेजों ने फ्रांसीसी बंदरगाह माही पर अधिकार कर लिया जो हैदर के राज के अंतर्गत था। सो आप देखेंगे कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के जो कारण बनता है वह होता है माही बंदरगाह पर आक्रमण अंग्रेजों के द्वारा। और ये माही बंदरगाह जो था वह हैदर अली के राज के अंतर्गत था। इस घटना से हैदर अली अंग्रेजों से नाराज हो जाता है और अंग्रेजों के मित्र कर्नाटक राज्य पर आक्रमण कर देता है। तो एक ओर जहां फ्रांसीसी बंदरगाह होता है माही, ठीक है, तो फ्रांसीसी क्या होता है, हैदर अली का बहुत करीबी होता है। आपको मालूम है कि हैदर अली फ्रांसीसियों से बहुत सहयोग लेता है और उसी के सहयोग से एक आधुनिक शस्त्रागार का निर्माण भी करवाया था। तो चोट करता है अंग्रेज जो होता है, बोलता है कि ठीक है हम फ्रांसीसियों पर चोट करेंगे तो हैदर अली को दुख पहुंचेगा, और एक्चुअल में होता भी यही है। उसने अंग्रेजों ने फ्रांसीसी बंदरगाह माही पर आक्रमण करता है तो हैदर अली उसके बदले में क्या करता है कि अंग्रेजों के मित्र जो कर्नाटक होता है, अंग्रेजों को मित्र राज्य जो मद्रास का जो मित्र राष्ट्र कर्नाटक होता है उस पर आक्रमण कर देता है। और कर्नाटक के नवाब मोहम्मद अली, ठीक है, होता है, कर्नाटक के नवाब कौन होता है? मोहम्मद अली होता है। सो हैदर अली मोहम्मद अली पर आक्रमण कर देता है। तो आक्रमण के बाद जो कर्नाटक के नवाब मोहम्मद अली होता है वो अंग्रेजों से मदद मांगता है, तो अंग्रेज मदद भेजता भी है। अंग्रेज दो सेनापतियों के नेतृत्व में दो अलग-अलग सेनाएं कर्नाटक भेजता है। दो सेनापतियों के नेतृत्व में अंग्रेज जो है वो कर्नाटक अपनी सेना भेजता है। लेकिन अब यहाँ एंट्री होता है हैदर अली का पुत्र टीपू सुल्तान का। आप यहाँ देखेंगे कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बीच में ही हैदर अली के पुत्र टीपू सुल्तान का एंट्री होता है। और जब टीपू सुल्तान का एंट्री होता है तो टीपू सुल्तान क्या करता है, जो अंग्रेज दो टुकड़ियां भेजती है बंगाल के नवाब मोहम्मद अली को हेल्प करने के लिए, उसमें से एक टुकड़ी से वो बीच रास्ते में उलझ जाता है और बीच रास्ते में ही रोक लेता है। उस टुकड़ी का नेतृत्व जो है हेक्टर मुनरो के द्वारा किया जाता है, यानी अंग्रेजी टुकड़ी जो कर्नाटक जा रहा होता है बंगाल के, अ, कर्नाटक के नवाब मोहम्मद अली, कर्नाटक के नवाब मोहम्मद अली को हेल्प करने के लिए, तो उसको बीच रास्ते में ही रोककर उसे युद्ध करने लगता है, यानी हेक्टर मुनरो से टीपू सुल्तान युद्ध करने लगता है और उसे कर्नाटक पहुंचने से रोक देता है, जिसका परिणाम यह होता है कि एक ही टुकड़ी कर्नाटक पहुंचती है और वह टुकड़ी जो होती है वो कर्नल बेली के नेतृत्व में पहुंचती है, जिसको कि हैदर अली हरा देता है। ठीक है, तो हैदर अली कर्नल बेली के नेतृत्व वाली अंग्रेजी सेना को हरा देता है और उसके बाद आप देखेंगे कि सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में अंग्रेजों ने आयरकूट के नेतृत्व में एक सेना मैसूर पर आक्रमण किया करता है और पोर्टोनोवा के युद्ध में हैदर अली को पराजित कर देता है। तो पोर्टोनोवा का युद्ध ध्यान रखिएगा, पोर्टोनोवा का युद्ध जो होता है वो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय ही होता है। तो पोर्टोनोवा के युद्ध में कौन हार जाता है? हैदर अली हार जाता है और युद्ध में घायल होने के बाद हैदर अली की मृत्यु हो जाती है। तो पोर्टोनोवा के युद्ध में हैदर अली हार जाता है और उसको मृत्यु हो जाता है। जैसे ही हैदर अली की मृत्यु होती है उसका पुत्र टीपू सुल्तान मैसूर का शासक बन जाता है, यानी अपने आप को शासक घोषित कर लेता है और इस द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध को एक साल खींचता है। जब देखेंगे कि सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में ही, आप देखिएगा कि सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में ही, सत्रह सौ बिरासी के लास्ट में आप देखेंगे कि हैदर अली की मृत्यु हो जाता है और उसके बाद टीपू सुल्तान मैसूर का शासक बनेगा और इस युद्ध को एक साल तक खींचते रहता है। इस युद्ध को इसने जारी रखा और सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में इसने ब्रिगेडियर मैथ्यूज के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना को पराजित करता है। लेकिन इसी समय यूरोप में एक संधि होता है और जिसका कारण क्या होता है कि फ्रांसीसी जो सेना होता है जो मैसूर की तरफ से लड़ रहा होता है वह हेल्प करने से मना कर देता है, यानी टीपू सुल्तान का साथ छोड़ देता है। और जैसे ही फ्रांसीसी सेना टीपू सुल्तान को मदद करने से मना कर देगा, उसी समय टीपू सुल्तान अब विवश हो जाएगा अंग्रेजों से एक संधि करने के लिए। और इसी द्वितीय कर्नाटक द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद आप देखेंगे कि मंगलोर की संधि होता है। सो हमने अब तक देखा कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी से लेकर सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी तक होता है और उसका परिणाम स्वरूप प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध क्या होता है कि मद्रास की संधि से खत्म होता है और मद्रास की संधि सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में होता है। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध आपने देखा कि सत्रह सौ अस्सी से लेकर के सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में होता है और इस बीच में घटना यह होता है कि हैदर अली की मृत्यु सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में हो जाता है और टीपू सुल्तान सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में ही मैसूर का शासक बनता है और टीपू सुल्तान हैदर अली का पुत्र होता है। लेकिन यूरोप में एक संधि के कारण फ्रांसीसी सेना जो है टीपू सुल्तान को मदद करने से मना कर देता है और जिसके कारण टीपू सुल्तान जो है अब युद्ध को आगे नहीं बढ़ा सकता है और इसीलिए वो मंगलोर की संधि करता है और यह मंगलोर की संधि होता है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। I hope यहाँ तक आपको सब चीज़ क्लियर होगा।
तो अब देखिए कि मंगलोर की संधि जो कि सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में होता है, उसमें क्या होता है। इस संधि के अंतर्गत संधि के द्वारा क्या होता है कि एक दूसरे के द्वारा जीते हुए क्षेत्र एक दूसरे को वापस कर दिए जाएंगे, जैसा कि हमने पहला संधि मद्रास की संधि में भी देखा था। टीपू ने अंग्रेज बंदियों को रिहा कर दिया, जो भी अंग्रेज बंदी थे उसको रिहा कर दिया जाता है। तो ये संधि होता है मंगलोर की संधि सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। अब थोड़ी सी चर्चा हम कर लेते हैं टीपू सुल्तान के बारे में। तो टीपू सुल्तान ये जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बार बार आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो ध्यान से पढ़िएगा इसको। टीपू सुल्तान का जन्म जो है सत्रह सौ पचास ईस्वी में होता है। वह हैदर अली का पुत्र था। वह एक महान योद्धा था जिसने जिसे मैसूर का टाइगर के रूप में भी जाना जाता है। तो क्वेश्चन आपसे यहाँ डायरेक्ट पूछा जाता है कि मैसूर के टाइगर के रूप में किसे जाना जाता है, तो आपका आंसर होगा टीपू सुल्तान, राइट। टीपू सुल्तान उच्च शिक्षित था तथा तो अरबी, फारसी, कन्नड़ और उर्दू भाषा में पारंगत था, तो उसको बहुत सारे भाषाएं का ज्ञान भी था। टीपू ने अपने पिता हैदर अली की तरह एक कुशल सैन्य बल के उत्थान एवं रख रखाव पर अधिक ध्यान दिया। फारसी वर्ड्स ऑफ कमांड के साथ उसने यूरोपीय मॉडल पर अपनी सेना का गठन किया। टीपू सुल्तान ने यूरोपीय मॉडल पर अपनी सेना का गठन किया। हालांकि उसने अपने सैनिकों को प्रशिक्षित करने के लिए फ्रांसीसी अधिकारियों की सहायता ली, लेकिन उसने यानी टीपू सुल्तान ने फ्रांसीसियों को एक हित समूह के रूप में विकसित नहीं होने दिया, यानी उनको इतना भी लिबर्टी नहीं दिया, उनसे मदद तो लिया बट इतना भी उनको फलीभूत नहीं होने दिया कि वह उस पर शासन करे, यानी टीपू सुल्तान पर शासन करे। टीपू जो है नौसेना बल के महत्व के बारे में भली भांति अवगत था। वर्ष उन्नीस सौ, वर्ष सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में उसने एक नौ वाहन गार्ड, ठीक है, सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में एक नौ वाहन बोर्ड का निर्माण करता है और बाईस युद्धपोतों और बीस लड़ाकू जहाजों के बेड़ों का निर्माण की योजना बनाता है। तो यानी कहने का मतलब बेसिकली ये आपको ये डाटा याद करने की आवश्यकता नहीं है, अगर याद कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो बस आप इतना जानिए कि टीपू सुल्तान नौसेना के रोल के बारे में भली भांति अवगत था और उसने नौसेना के विकास में भूमिका निभाता है। उसने मंगलोर, बाजिदाबाद और मोलिदाबाद में तीन डॉकयार्ड स्थापित करते हैं। तो समझ रहे हैं कि डॉकयार्ड स्थापित करता है यानी नेवल सेना का विकास करता है टीपू सुल्तान। हालांकि उसकी ये योजनाएं फलीभूत नहीं हो पाता है। वह विज्ञान और प्रौद्योगिकी का भी संरक्षक था और उसने भारत में रॉकेट प्रौद्योगिकी के प्रणेता के रूप में श्रेय दिया जाता है। सो टीपू सुल्तान को रॉकेट प्रौद्योगिकी के प्रणेता के रूप में भी श्रेय दिया जाता है। तो क्वेश्चन अगर यहाँ से पूछ दे तो आपका आंसर हो जाएगा टीपू सुल्तान।
उसने रॉकेट संचालन की व्याख्या करते हुए एक सैन्य पुस्तिका लिखी। वह मैसूर राज्य में रेशम उत्पादन का भी प्रणेता था। तो काफ़ी अच्छा इंसान था, काफ़ी अच्छा योद्धा था। टीपू लोकतंत्र प्रेमी यानी डेमोक्रेटिक लवर था और वह एक महान कूटनीतिज्ञ भी था, जिसने सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में जैकोबियन क्लब का स्थापना किया था। तो आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन डायरेक्ट पूछता है यहाँ से कि जैकोबियन क्लब की स्थापना किसके द्वारा किया गया था। तो जैकोबियन क्लब की स्थापना सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में टीपू सुल्तान के द्वारा किया गया था। सो जैकोबियन क्लब की स्थापना के लिए श्रीरंगपट्टनम में फ्रांसीसी सैनिकों को समर्थन देता है और टीपू सुल्तान स्वयं जैकोबियन क्लब का सदस्य बनता है और उसने स्वयं को नागरिक टीपू कहलवाता है। एक अगला जो प्रश्न बार बार पूछा जाता है कि श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष किसने लगवाया था? तो टीपू सुल्तान के द्वारा ही श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया जाता है। ये थ्री स्टार क्वेश्चन है, जरूर याद रखिएगा इसको। श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष किसके द्वारा लगाया जाता है? तो वह है टीपू सुल्तान। तो ये तो थे ऑल अबाउट टीपू सुल्तान। अब हम चर्चा करेंगे तृतीय आंग्ल मैसूर के बारे में। सो अब तक हमने देखा प्रथम आंग्ल हैदर अली, उसके बाद प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, उसके बाद मद्रास की संधि, उसके बाद द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध और मंगलोर की संधि। उसके बाद हमने टीपू सुल्तान के बारे में जाना। अब हम बात करते हैं तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, जो कि 1790 से लेकर के सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ था। सो टीपू सुल्तान का ये समय होता है जब द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध होता है। मंगलोर की संधि जो होता है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में, तो टीपू सुल्तान एवं अंग्रेज को मध्य विवादों को हल करने के लिए पर्याप्त नहीं होता है। यानी जो मंगलोर की संधि सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में होता है, उससे दोनों पार्टियां के विवाद सुलझते नहीं हैं। दोनों ही दक्कन पर अपना राजनीतिक वर्चस्व स्थापित करने को लक्ष्य रखते हैं। यानी दोनों का मन में यह रहता है कि अब हम किसी तरह से दक्कन पर अपना अधिकार जमाया जाए। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध तब शुरू होता है जब टीपू ने अंग्रेजों के एक सहयोगी त्रावणकोर पर आक्रमण कर देता है। जो अंग्रेजों के एक सहयोगी त्रावणकोर पर शासन कर रहा होता है, उस पर टीपू सुल्तान आक्रमण कर देता है और त्रावणकोर ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए काली मिर्च का एकमात्र स्रोत था। तो जैसे ही आक्रमण करता है तो अंग्रेज छिलमिला जाते हैं। क्यों छिलमिलाते हैं? क्योंकि त्रावणकोर जो होता है वो ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए मिर्च यानी काली मिर्च, गोलकी जिसको आप बोलते हैं, गोलकी को सप्लाई करने का एकमात्र सोर्स होता है त्रावणकोर से। त्रावणकोर ने कोचिन राज्य में डचों से जलकोट्टल एवं कन्नूर खरीदा था, जो टीपू की एक जागीर थी। उसने त्रावणकोर के कृत्य को अपने संप्रभु अधिकार का उल्लंघन माना। अब त्रावणकोर पर आक्रमण क्यों करता है टीपू सुल्तान? क्योंकि त्रावणकोर जो होता है ना, वो कोचिन राज में डचों से एक जलकोट्टल और कन्नूर खरीदा था, ठीक है। तो जलकोट्टल और कन्नूर को खरीदने के बाद टीपू सुल्तान को ऐसा लगता है कि यह हमारे मामले में इंटरफेयर कर रहा है और इसी का परिणाम होता है कि वह त्रावणकोर पर हमला कर देता है।
अंग्रेज त्रावणकोर के साथ दिया और मैसूर पर आक्रमण कर देता है। यानी जैसा कि मालूम है कि अंग्रेज तो ऑब्वियस सी बात है त्रावणकोर का साथ देगा, क्योंकि सोर्स होता है उसको ब्लैक मिर्च का एकमात्र सोर्स अंग्रेजों के लिए जो होता है वो होता है त्रावणकोर, और that's the reason अंग्रेज उसको सहायता करता है त्रावणकोर को। और आप देखेंगे कि जब त्रावणकोर को सहायता के लिए फिर वो क्या करेगा कि वो मैसूर पर आक्रमण कर देगा। इतना ही नहीं, टीपू की बढ़ती हुई शक्ति से भी ईर्ष्या रखने वाले निजाम और मराठा अंग्रेजों से मिल जाते हैं। तो उसके साथ साथ जो मराठा और निजाम होता है, मराठा और निजाम आप देखिएगा कि टीपू सुल्तान की बढ़ती हुई उत्कर्ष से वो ईर्ष्या रखता है, और वही कारण होता है कि तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध में ये तीनों सेनाएं एक दूसरे से मिल जाते हैं, यानी अंग्रेज, निजाम और मराठा, और ये तीनों मिलकर टीपू सुल्तान पर हमला करता है। वर्ष 1790 ईस्वी में टीपू सुल्तान ने जनरल मिडोज के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना को हराता है। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस नेतृत्व संभालता है, और लॉर्ड कॉर्नवालिस के नेतृत्व संभालने के बाद बड़े सैन्य बल के साथ अबूर और बेल्लूर होते हुए बंगलूर तथा वहां से श्रीरंगपट्टनम पहुंचता है। कौन? लॉर्ड कॉर्नवालिस। और अंत में मराठों एवं निजाम के समर्थन के साथ लॉर्ड कॉर्नवालिस श्रीरंगपट्टनम पर आक्रमण कर देता है। यानी दूसरी बार आक्रमण करता है कौन? लॉर्ड कॉर्नवालिस। पहले तो जनरल मिडोज को हरा देता है टीपू सुल्तान, लेकिन बाद में आप देखेंगे कि सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में, सत्रह सौ नब्बे में क्या होता है, सत्रह सौ नब्बे में जब हम आक्रमण होता है, अंग्रेजी सेना सहयोग करता है त्रावणकोर का, तो उसको टीपू सुल्तान जो होता है, जो कि जनरल मिडोज के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना होता है, उसको हरा देता है। फिर सत्रह सौ इक्यानवे में से लॉर्ड कॉर्नवालिस नेतृत्व संभालेगा और वह निजाम और मराठों को अपने साथ ले लेगा और दूसरी बार श्रीरंगपट्टनम पर आक्रमण करता है। टीपू ने अंग्रेजों को डटकर सामना करता है, लेकिन वह सफल नहीं हो सकता है। ठीक है, तो सफल नहीं हो पाता है, और जिसके कारण आप देखेंगे कि तृतीय आंग्ल मैसूर के बाद श्रीरंगपट्टनम की संधि होता है। तो श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे ईस्वी में ही होता है। तो याद रखिएगा, मद्रास की संधि सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में, फिर मंगलोर की संधि आपने देखा था सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में, फिर आप देखेंगे श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे ईस्वी में। तो ये सारी संधियां याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। So here you can see Srirangapatnam की संधि। तो श्रीरंगपट्टनम की संधि जो होता है वो सत्रह सौ बानवे ईस्वी में होता है। ठीक है, तो सत्रह सौ बानवे से श्रीरंगपट्टनम की संधि हो जाता है। इस संधि के द्वारा हम देखेंगे कि तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो है वो समाप्त हो जाता है। इस संधि के द्वारा टीपू का आधा राज्य जो है वो ले लिया जाता है, और श्रीरंगपट्टनम की संधि जो होता है समझिए कि पूरा एकदम जो बैकबोन होता है टीपू सुल्तान का वह टूट जाता है श्रीरंगपट्टनम की संधि में। इस संधि में पूरा एकदम छत विछत कर देता है श्री टीपू सुल्तान को। आप देखिएगा कि आधा राज्य जो होता है वो टीपू सुल्तान से अंग्रेज ले लेता है और लेकर मराठा और निजाम को बांट देता है, क्योंकि मराठा और निजाम अंग्रेजों को सहायता देते हैं, लॉर्ड कॉर्नवालिस को सहायता देते हैं, और जिसका कारण होता है कि आधा राज्य लेकर इन लोग आपस में बांट लेते हैं, यानी बंदर बांट कर लेता है। टीपू पर ऊपर से तीन करोड़ रुपया का हर्जाना भी लगा देता है और टीपू के पास चूंकि धन नहीं होता है, जिसके कारण उसके दो पुत्र जो होते हैं, दोनों पुत्रों को कॉर्नवालिस के पास बंधक के रूप में रखा जाता है। टीपू की सेना को भी समाप्त कर दिया जाता है, तो टीपू की सेना जो होता है उसको भी समाप्त कर दिया जाता है। तो ये काफ़ी श्रीरंगपट्टनम की संधि जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है मैसूर के समय, तो इसको ध्यान रखिएगा। श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे ईस्वी में आधा राज लेकर अपने में बंदरवाट कर लेगा, तीन करोड़ रुपए का जुर्माना लगा देता है और चूंकि धन नहीं होता है जिसके कारण लॉर्ड कॉर्नवालिस उसके दोनों पुत्रों को बंदी बना लेता है। तो आइए अब हम चर्चा कर लेते हैं चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। तो अगर हम इसकी बैकग्राउंड की बात करें, पृष्ठभूमि की बात करें, तो वर्ष सत्रह सौ बानवे से लेकर सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी का जो अवधि होता है उसमें दोनों अर्थात अंग्रेज और टीपू सुल्तान दोनों को जो क्षति होता है, यानी सारे युद्ध से प्रथम द्वितीय तृतीय यानी जो भी युद्ध होता है, लास्ट की अगर हम बात करते हैं तृतीय आंग्ल में तृतीय आंग्ल युद्ध से जो क्षति होता है वो उसकी क्षतिपूर्ति का समय जो होता है वो सत्रह सौ बानवे से लेकर सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी तक आप मान सकते हैं। तो इसमें दोनों कर क्या करता है कि इसमें अपना क्षतिपूर्ति का प्रयास करता है और टीपू श्रीरंगपट्टनम की संधि की समस्त शर्तों को पूरा करता है और उस वह अपने पुत्रों को मुक्त कराता है। चूंकि आपको मालूम है कि जो तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था उसके बाद श्रीरंगपट्टनम की संधि होता है जिसमें उसके पुत्र को बंदी बना लिया जाता है, क्योंकि तीन करोड़ रुपया का जो जुर्माना लगाया जाता है टीपू सुल्तान पर वह उस समय नहीं चुका पाता है और बाद में वह उसको चुकाकर अपने पुत्रों को मुक्त करवा लेता है। कौन? टीपू सुल्तान। तो वर्ष सत्रह सौ छियानवे में जब वाडियार वंश के हिंदू शासक की मृत्यु हो जाता है तो टीपू स्वयं को सुल्तान घोषित कर देता है और पिछले युद्ध में अपने अपमानजनक जो पराजय है उसका बदला लेने का निर्णय लेता है। वर्ष सत्रह सौ अंठानवे में लॉर्ड वेलेजली को सर जॉन शोर के पश्चात नया गवर्नर जनरल बनाया गया है और उसके बाद फ्रांस के साथ टीपू के बढ़ते संबंधों के कारण वेलेजली की जो चिंताएं हैं वो बढ़ जाती है। तो फिर से एक बार देखेंगे कि फ्रांस से टीपू सुल्तान की क्लोजनेस जो है वो बढ़ जाएगी और जिसके कारण लॉर्ड वेलेजली की जो चिंता है वो भी बढ़ जाता है।
टीपू के स्वतंत्र अस्तित्व को समाप्त करने के उद्देश्य से लॉर्ड वेलेजली क्या करेगा कि उस सहायक संधि प्रणाली के माध्यम से उसे अपने अधीन करने को विवश कर देता है। तो सहायक संधि यहाँ पर एक एंट्री मार देता है। टीपू पर विश्वासघात के इरादे से अरब, अफगानिस्तान और फ्रांसीसी द्वीप यानी मॉरिशस और बरसाई में गुप्तचर भेजकर अंग्रेजों के विरुद्ध षड्यंत्र रचने का आरोप लगाया गया और टीपू से वेलेजली संतुष्ट नहीं हुआ और इस तरह से चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध का प्रारंभ हुआ। तो ये सारे आरोप उसके अगेंस्ट में लगाए गए और उसके बाद आप देखेंगे कि वेलेजली जो है टीपू से वह प्रसन्न नहीं होता है और चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध की शुरुआत हो जाता है। तो आइए अब आगे बढ़ने से पहले हम चर्चा कर लेते हैं थोड़ी सी, चूंकि आई थी बात बीच में सहायक संधि की, तो यह भी इम्पोर्टेंट है। सहायक संधि के बारे में आपसे बार बार पूछा जाएगा। तो वर्ष सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली ने भारत में एक सहायक संधि प्रणाली की शुरुआत की थी। तो ध्यान रखिएगा कि सहायक संधि का प्रणाली की जो शुरुआत है वो किसके द्वारा किया गया था, तो सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली के द्वारा किया गया था भारत में सहायक संधि प्रणाली की शुरुआत, जिसके तहत सहयोगी भारतीय राज्य के शासक को अपने शत्रुओं के विरुद्ध अंग्रेजों से सुरक्षा प्राप्त करने के बदले ब्रिटिश सेना के रख रखाव के लिए आर्थिक रूप से भुगतान करने को बाध्य होंगे। यानी कहने का मतलब जबरदस्ती का ये सहायक संधि था। इसमें क्या था कि आपको अंग्रेज को पैसे देने हैं, आर्थिक मदद करने हैं ताकि वह अपनी सेना रख सके। आपको अपनी सेना रखने का अधिकार नहीं है, अंग्रेज ही सेना रखेगा और वह आपको सुरक्षा प्रोवाइड कराएगा। तो ये ज़बरदस्ती की बात है कि अगर आज भारत कहे बांग्लादेश, भूटान, नेपाल आदि देशों को कि भाई तुम अपनी सेना मत रखो, हम तुमको अपनी सेना देंगे और उसके बदले तुम मुझे पैसा दो, ये भी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से नहीं। अगर ज़बरदस्ती तो ज़बरदस्ती वाली चीज़ें अलग होती है, म्यूचुअल वाली चीज़ें अलग होती हैं। अगर हाँ वो देश स्वयं कहे तो अलग बात हो जाती है, लेकिन अगर आप ज़बरदस्ती किसी को बोले कि भाई तुम्हें कोई अधिकार नहीं है और हम सुरक्षा प्रोवाइड करेंगे, तुम कुछ मत रखोगे, तो यही था सहायक संधि, जो कि सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली के द्वारा सहायक संधि प्रणाली का शुरुआत की गई थी। तो इसके बारे में बस इतना सा जानिए अभी पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से। अब हम अगर चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, जो कि आपने देखा कि लॉर्ड वेलेजली ने चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध की शुरुआत कर देता है, तो सत्रह सौ निन्यानवे में, तो सत्रह अप्रैल सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी को युद्ध शुरू होता है और चार मई को ही समाप्त हो जाता है। तो अप्रैल और मई यानी देखिएगा कि कुछ ही दिनों में ये युद्ध समाप्त हो जाता है और सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी को उसके पतन के साथ युद्ध समाप्त होता है और टीपू का पहले ब्रिटिश जनरल स्टुअर्ट ने पराजित किया और फिर जनरल हैरिस ने। तो दो जनरल थे जो पहले जनरल स्टुअर्ट और उसके बाद जनरल हैरिस। लॉर्ड वेलेजली के भाई आर्थर वेलेजली ने भी युद्ध में भाग लिया था। मराठों और निजाम ने पुनः अंग्रेजों में सहायता की, क्योंकि यहाँ देखिएगा कि फिर से एक बार अंग्रेज मराठा और निजाम का मदद लेता है और इनको भी बोलता है कि भाई आ जाओ, फिर से एक लास्ट टाइम अब हम टीपू सुल्तान का खात्मा ही कर देंगे। तो अंग्रेज मराठा और निजाम का सहयोग लेता है और टीपू के अगेंस्ट में इनको पार्टिसिपेट कराता है, क्योंकि मराठा को टीपू के राज्य का आधा भाग देने का वादा किया गया था एवं निजाम पहले से ही सहायक संधि पर हस्ताक्षर कर चुका होता। तो इन दोनों के पास मजबूरियां क्या था कि आपको मालूम है कि मंगलोर की संधि के समय आपको बोला गया था कि टीपू का जो आधा राज्य है वो लेकर निजाम और मराठों में बांट दिया जाएगा और यही सारे चीज़ था। और सहायक संधि के अंतर्गत निजाम पहले से ही सहायक संधि पर हस्ताक्षर कर चुके थे, तो इसीलिए वो इसका सहयोग किया। टीपू सुल्तान युद्ध में मारा गया और उसके सभी खजाने अंग्रेजों के द्वारा जब्त कर लिए गए। तो सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में आप देखेंगे कि टीपू सुल्तान मारा जाता है और उसके सारे खजाने अंग्रेजों के द्वारा जब्त कर लिया जाता है। अंग्रेज ने मैसूर के पूर्व हिंदू शाही परिवार के एक व्यक्ति को महाराजा के रूप में चुना और उस पर सहायक संधि आरोपित कर दिया। तो उसके बाद इस चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद क्या करता है कि जो पूर्व में हिंदू परिवार एक था मैसूर में, उसी को शासक बना देता है और उस पर अपना वही सहायक संधि थोप देता है। मैसूर को अपने अधीन करने में अंग्रेजों को बत्तीस वर्ष लग गए थे और दक्कन में फ्रांसीसी पुनः प्रवर्तन का खतरा अस्थायी रूप से समाप्त कर देता है। तो आइए अब हम एक नज़र थोड़ा सा सिनॉप्सिस के रूप में देख लेते हैं। जो चारों युद्ध आपने देखा आंग्ल मैसूर युद्ध, उसके बारे में एक बार थोड़ा सा नज़र दौड़ा लेते हैं। जस्ट सिनॉप्सिस के रूप में इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। आइए तो युद्ध की बात करें तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जिसको हमने देखा था कि सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ, अंग्रेज और हैदर अली के बीच होता है, कर्नाटक की सीमा विवाद के कारण होता है और यह समाप्त होता है मद्रास की संधि सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी से। तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में होता है और अंग्रेज और हैदर अली के बीच में होता है, जिसका रीजन होता है कर्नाटक का सीमा विवाद। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त होता है मद्रास की संधि से जो कि सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में होता है और जिसमें अंग्रेज पराजित होते हैं। दूसरा दूसरा युद्ध होता है सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में, जिसका कारण होता है अंग्रेजों के द्वारा फ्रांसीसी बंदरगाह माही पर अधिकार। समाप्ति होता है मंगलोर की संधि से और यह मंगलोर की संधि होता है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में, परिणाम इसका अनिर्णित होता है। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करें तो ये सत्रह सौ नब्बे से बानवे ईस्वी में होता है। टीपू द्वारा त्रावणकोर पर आक्रमण इसका कारण माना जाता है और यह खत्म होता है श्रीरंगपट्टनम की संधि जो कि सत्रह सौ बानवे ईस्वी में होता है और इसमें टीपू सुल्तान की पराजय होती है।
चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करें तो सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में होता है और टीपू के द्वारा सहायक संधि के स्वीकार न किया जाना इसका कारण बनता है। टीपू का वध कर दिया जाता है, यानी टीपू की हत्या चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में हो जाता है और इस तरीके से टीपू सुल्तान का जो अस्तित्व होता है वह खत्म होता है और परिणाम तो आपको मालूम है, जब हत्या हो गया यानी टीपू सुल्तान का पराजय हो गया। तो इस तरीके से प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। और आपको जो याद रखना है वो ये संधियाँ कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब समाप्त हुआ था और किस संधि से समाप्त हुआ था, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध किस संधि से हुआ था और तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध किस संधि से हुआ, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसको एक बार जरूर पढ़। आइए अब हम करंट अफेयर्स वाले प्रश्नों को देख लेते हैं कि करंट अफेयर्स का जो आपको मालूम है कि रूल जो है bpsc में काफ़ी ज़्यादा है। लगभग आपको करंट अफेयर्स से कितने प्रश्न मिल जाएंगे, तीस से ऊपर प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। लास्ट टाइम अड़तीस प्रश्न करंट अफेयर्स से था। So you have to prepare your current affairs in a well orderly manner. तो चलिए अब हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों में आज का जो हमारा पहला प्रश्न है वो आईएमएफ से है। आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ है? आईएमएफ का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है और यह वाशिंगटन डीसी यूएसए में है। तो याद रखिएगा आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी, और वाशिंगटन डीसी कहाँ है? यूएसए में है। आईएमएफ का प्रबंधन निदेशक और अध्यक्ष की बात करें तो क्रिस्टेलिना जॉर्जीवा हैं और आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री वर्तमान में भारत के हैं, वो हैं गीता गोपीनाथ। तो आईएमएफ का एक चीज़ और जो पूछता है कि आईएमएफ की स्थापना किसके तहत हुआ था, तो ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के तहत हुआ था। तो ये भी चीज़ आपको याद रखना आईएमएफ से। डिफेंस एक्सपो 2022 की अगर हम बात करें तो डिफेंस एक्सपो 2022 कहाँ पर होगा? ये गुजरात के गांधीनगर में होगा। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, डिफेंस एक्सपो 2022 गुजरात गांधीनगर में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस्कॉन के संस्थापक श्री भक्ति, ठीक है, श्री भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद की 125वीं जयंती को चिन्हित करने के लिए 125 रुपये के एक विशेष स्मारक सिक्के को वस्तुतः अनावरण किया। यानी 125 रुपये के सिक्के के इसके इस्कॉन के संस्थापक श्री भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद के जयंती को मनाने के लिए किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो इसको भी याद रखना है, ये इस तरह का प्रश्न जो है bpsc में पूछा गया है, तो आपको इस तरह के प्रश्नों को याद रखना है। तो ये तो थे करंट अफेयर्स से हमारे कुछ प्रश्न। नेक्स्ट टाइम से आपको पूरा करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चन को आगे और बढ़ाया जाएगा, क्योंकि करंट अफेयर्स से ज़्यादा से ज़्यादा हमारी कोशिश रहे कि कई क्वेश्चन डाला जाए और इसके अलावा अलग से करंट अफेयर्स भी कवर किया जाएगा। तो करंट अफेयर्स के लिए आपको सोचने की आवश्यकता नहीं है, जस्ट ये कि आपको हिस्ट्री पढ़ने के बाद थोड़ा सा करंट अफेयर्स को देख लेना चाहिए, तो इसीलिए आपको करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को यहाँ डाला गया है। तो आपको जैसा भी हो, अगर आपको लगता है कि इसमें और कुछ ऐड करने के लिए ज़रूरत है तो आप अपना सजेशन आप कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बता सकते हैं। सो अगर आपको हमारा यह प्रयास अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच शेयर करते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए। और अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को।